बड़ी खबर, मुख्यमंत्री पद से मनोहर लाल ने इस्तीफा दे दिया है। बहुत बड़ी खबर है हरियाणा की राजनीति के लिहाज से। मुख्यमंत्री पद से मनोहर लाल ने इस्तीफा दे दिया है। मुख्यमंत्री है हरियाणा के। इस वक्त की बड़ी खबर, जो कयासों का बाजार गर्म था, ये लगातार कयास लगाए जा रहे थे कि मुख्यमंत्री का चेहरा बदला जा सकता है, मुख्यमंत्री बदले जा सकते हैं हरियाणा के। अब देखिए उस पर विराम लगता हुआ नजर आ रहा है। राजभवन के लिए निकले थे मुख्यमंत्री, राजभवन पहुंच चुके हैं और वहां जाकर अपना इस्तीफा भी स्पीकर को सौंप चुके हैं। बहुत बड़ी खबर है ये हरियाणा की राजनीति के लिहाज से आज की सबसे बड़ी खबर। मुख्यमंत्री मनोहर लाल अब प्रदेश के मुख्यमंत्री और नहीं रहे, यानी कि अब प्रदेश को एक नया मुख्यमंत्री मिलेगा, जिसको लेकर दावेदार जो हम आपको सुबह से बता रहे हैं कि संजय भाटिया भी हैं, नायब सिंह सैनी भी हैं। तो अब देखिए किसको मुख्यमंत्री बनाया जाता है। अब क्योंकि मुख्यमंत्री ने इस्तीफा तो दे दिया है, इसके साथ साथ उनकी जो पूरी कैबिनेट होगी वो भी भंग हो जाएगी और नई कैबिनेट एक बार फिर से बनेगी, विभागों को एक बार फिर से बांटा जाएगा, नए मंत्री बनाए जाएंगे। पुराने कितने मंत्रियों को दोबारा से उन्हीं के विभाग दिए जाते हैं ये देखना होगा। नए और किन विधायकों को मंत्री बनाया जाता है ये देखना होगा। विजय राणा हमारे साथ चंडीगढ़ से लाइव कनेक्टेड है। विजय, कयास तो लगाए जा रहे थे, मुख्यमंत्री ने इस्तीफा भी दे दिया है अब।
आ, बिल्कुल इस समय हम आ, हरियाणा राजभवन के बाहर मौजूद हैं और यही सूचना अंदर से आई है कि मुख्यमंत्री मनोहर लाल ने इस्तीफा दे दिया है और उनका अगर इस्तीफा होता है और वो इस्तीफा राज्यपाल स्वीकार करते हैं तो उसके बाद जो मंत्रिमंडल है हरियाणा का वो भी भंग हो जाएगा, यानी नए सिरे से मंत्रिमंडल तैयार होगा और नए चेहरे पर अब मुख्यमंत्री पद की मोहर लग सकती है। कौन वो चेहरा होगा, हालांकि कई नाम चर्चा में चल रहे हैं पहले से, चाहे वो मौजूदा भाजपा अध्यक्ष और कुरुक्षेत्र से सांसद Nayab Saini हो या करनाल से सांसद संजय भाटिया हो, तीसरे कई चेहरों पर अभी तक चर्चा चल रही है। इसके अलावा दो पर्यवेक्षक हैं, अर्जुन मुंडा और तरुण चुग, जो सीनियर नेता भाजपा के पर्यवेक्षक तौर पर लगाए गए हैं, वो भी इस पूरे घटनाक्रम पर नजर रखे हुए हैं और पर्यवेक्षक की भूमिका निभा रहे हैं। तो फिलहाल हरियाणा की राजनीति में एक बड़ा बदलाव जो है वो आने जा रहा है और मुख्यमंत्री मनोहर लाल के इस्तीफे की सूचना जो है राजभवन से बाहर आ चुकी है और राज्यपाल के स्वीकार करते ही पूरा जो मंत्रिमंडल हरियाणा का वो भी भंग हो जाएगा, यानी पूरे तरीके से सरकार को बहुमत साबित करना होगा। इससे पहले निर्दलीय विधायकों का समर्थन जो है वो लगभग हासिल कर चुकी है हरियाणा सरकार। हरियाणा भाजपा सब विधायकों से मुख्यमंत्री पहले बातचीत कर चुके हैं और उन विधायकों का समर्थन मिलने के बाद बहुमत में सरकार फिर से हरियाणा भाजपा बनाएगी और मुख्यमंत्री का चेहरा कौन होगा ये देखने वाली बात होगी। और इसके साथ साथ जो कैबिनेट है उसमें भी बदलाव देखने को मिलेगा। जो निर्दलीय विधायक हैं हरियाणा के, उन विधायकों में से भी कुछ चेहरों को हम आगे मंत्रिमंडल में देखेंगे कि उन चेहरों, क्योंकि अब जो अगर हरियाणा सरकार दोबारा बहुमत साबित करेगी तो वो निर्दलीय विधायकों के कंधे पर सवार होकर जो है हरियाणा बहुमत साबित करेगी, क्योंकि हरियाणा के बाद इकतालीस विधायक हैं हरियाणा भाजपा के पास और निर्दलीय जो विधायक है उनकी संख्या सात है, यानी उनको मिलाकर 48 विधायक भाजपा के पास हो जाते हैं, यानी बहुमत जो है वो भाजपा के पास रहेगा। हरियाणा में भाजपा फिर एक बार जो है वो अपनी सरकार बनाएगी और नया मंत्रिमंडल का गठन किया जाएगा। लेकिन क्योंकि समर्थन इस बार जेजेपी का नहीं होगा और हरियाणा के जो निर्दलीय विधायक हैं उनका समर्थन होगा, तो उन चेहरों में से भी एक दो विधायकों को मंत्री पद का दर्जा दिया जा सकता है। और जो मौजूदा मंत्री हैं, ये मंत्रिमंडल भंग होने के बाद जो मौजूदा मंत्री जो थे उनको उनमें से भी कई चेहरे जो हैं वो दोबारा देखने को मिल सकते हैं। हालांकि बिजली मंत्री रंजीत चौटाला निर्दलीय विधायक हैं, उनको पहले से बिजली मंत्री हैं, पहले से कैबिनेट मंत्री हैं, लेकिन उनके अलावा एक दो चेहरे और अब हरियाणा मंत्रिमंडल में देखने को मिल सकते हैं। तो ये एक बड़ी खबर है हरियाणा की राजनीति में, बड़ा बदलाव हरियाणा की राजनीति में हुआ है और बिल्कुल उम्मीदों से परे ये जो हरियाणा भाजपा ने जो रणनीति तैयार की है, एक बड़ा दाव खेला है, इसकी उम्मीद शायद कोई नहीं जता रहा होगा कि हरियाणा भाजपा में इस तरह का बड़ा बदलाव देखने को मिलेगा। जी
एक और बदलाव ये भी शायद देखने को मिल सकता है विजय की गठबंधन तो टूटेगा ही बीजेपी जेजेपी का, लेकिन जेजेपी में भी टूट हो सकती है क्या? क्योंकि देवेंद्र बबली भी पहुंचे थे बैठक में।
आ, बिल्कुल जेजेपी और भाजपा गठबंधन अब लगभग उसे टूटा हुआ माना जाना चाहिए। उसके जो आधिकारिक घोषणा हालांकि होनी बाकी है, लेकिन उसी का इंतजार किया जा रहा है कि आधिकारिक घोषणा कभी भी हो सकती है, क्योंकि चंडीगढ़ में जितना बड़ा बदलाव हरियाणा भाजपा में किया गया है, जितनी बड़ी राजनीति के एक रणनीति अपनाई गई है, जितनी बड़ी शायद उसकी उम्मीद किसी ने ना की हो, तो इससे तय माना जा चुका है अब कि जो गठबंधन चला आ रहा था पिछले लगभग साढ़े चार पाँच सालों से, अब वो गठबंधन जो है वो अब खत्म होने जा रहा है और उसके बिना हरियाणा में सरकार भाजपा बनाएगी। लेकिन बड़ा सवाल यही है कि जो अब जजपा के पास क्या रास्ते हैं, क्योंकि जजपा के लिए बिल्कुल चुनौती है, क्योंकि कुछ विधायक ऐसे हैं, चाहे वो नरवाना से विधायक हों या फिर बरवाला से जो विधायक हैं जोगीराम सिहाग, इसके अलावा राम कुमार गौतम हैं, नारौंद से विधायक हैं, इस तरह के तमाम विधायक हैं जो जेजेपी के विधायक हैं, लेकिन अपनी पार्टी कई बार उन्होंने बयानबाजी की है, अपनी पार्टी के खिलाफ जाकर उन्होंने बयानबाजी की है। तो अब उन विधायकों को क्या रुख रहेगा? क्या भाजपा उन विधायकों को भी अपने साथ जोड़ना चाहेगी या वो विधायक जो जेजेपी बने रहेंगे? तो इस तरह की तमाम जो है वो अभी कयास लगाए जा रहे हैं, लेकिन आ, ये भी बहुत थोड़े समय में साफ हो जाएगा कि आगे जेजेपी का भविष्य क्या रहने वाला है, जेजेपी आगे किस रणनीति के तहत आगे बढ़ेगी, ये देखने वाली बात होगी। लेकिन फिलहाल हरियाणा भाजपा ने जो बड़ी रणनीति जो खेली है हरियाणा में, वो आ, उसकी उम्मीद शायद किसी ने ना की होगी, क्योंकि हरियाणा में सरकार चल रही थी, बहुमत में सरकार थी, तो आ, किसी ने सोचा नहीं होगा कि मंत्रिमंडल भंग हो सकता है, मुख्यमंत्री इस्तीफा दे सकते हैं। लेकिन Lok Sabha Chunaov में जो रणनीति तैयार की है वो बेहद बड़ी राजनीति हरियाणा में देखने को मिली है और सुबह से ही ऐसी उम्मीद की जा रही थी कि बड़ा बदलाव हरियाणा की राजनीति में देखने को मिलेगा, बड़ा कदम जो है मुख्यमंत्री उठा सकते हैं और ये कदम मुख्यमंत्री की ओर से उठाया गया है और बेहद बड़ा कदम उठाया गया है, इस्तीफा दिया गया उनकी ओर से और मंत्रिमंडल जो है वो भी भंग माना जाएगा, नए मंत्रिमंडल का गठन किया जाएगा। हालांकि सुबह से ही राजभवन में तैयारियां शुरू हो चुकी थी, टेंट लगने शुरू हो चुके थे, उससे ये उम्मीद जो है वो हो गई थी, ऐसी ये उम्मीदें पक्की हो गई थी कि अब जो है कोई ना कोई बड़ा बदलाव होने वाला है। एक तरफ मुख्यमंत्री के इस्तीफे की चर्चाएं चल रही थी और दूसरी ओर राजभवन में तैयारियां चल रही थी शपथ ग्रहण समारोह की। तो इस तरह से तमाम जो समीकरण थे वो बनते हुए नजर आ रहे थे और अब उन समीकरणों पर विराम लगता हुआ नजर आ रहा है, क्योंकि अब तस्वीर धीरे धीरे साफ होने लगी है कि अब हरियाणा की राजनीति किस ओर बढ़ रही है। और हरियाणा मुख्यमंत्री के इस्तीफे के बाद अब मंत्रिमंडल जो है वो भंग होने जा रहा है और अब नए मंत्रिमंडल का गठन होगा। हालांकि निर्दलीय विधायकों में से भी कई चेहरे हरियाणा के मंत्रिमंडल में देखने को मिलेंगे। साथ ही साथ अब मुख्यमंत्री का चेहरा कौन होगा ये भी देखने वाली बात है। जो हाईकमान की ओर से दो पर्यवेक्षक लगाए गए हैं, तरुण चुग और अर्जुन मुंडा, वरिष्ठ नेता हैं भाजपा के, वो वो पर्यवेक्षक किसका नाम फाइनल करते हैं, क्या वो नाम Nayab Saini का नाम होगा या संजय भाटिया का नाम होगा, वो देखने वाली बात होगी। और ये थोड़ी देर में ये भी साफ हो जाएगा कि अब दोबारा मुख्यमंत्री पद की शपथ हरियाणा में कौन लेता है। जी
बीजेपी की तरफ से जो पूरी स्ट्रैटेजी बनाई गई है जेजेपी को किक आउट करना, इस तरह से करनाल के सांसद जो हैं अभी सिटिंग सांसद, उनका नाम दावेदार के रूप में आगे बढ़ाना करनाल से, तो क्योंकि अगर सिटिंग सांसद को मुख्यमंत्री बनाया जाता है तो फिर अभी मुख्यमंत्री जो थे मनोहर लाल वो वहां से चुनाव लड़ेंगे। ये स्ट्रैटेजी पूरा क्या संदेश देती है विजय?
देखिए, बिल्कुल अब बिल्कुल ये जो फैसला लिया गया है, क्योंकि कल आ, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी गुड़गांव में थे और उन्होंने भी मुख्यमंत्री मनोहर लाल को लेकर कई बातें की, कई पुरानी यादें साझा की और ये एक तरह जनता को संदेश दिया कि उनका और मुख्यमंत्री मनोहर लाल का रिश्ता कितना पुराना है और वो किस तरह से पार्टी को आगे बढ़ाने के लिए बहुत पुराने समय से दोनों मिलकर एक साथ संघर्ष करते रहे हैं। ये संदेश मुख्यमंत्री की ओर से दिया गया था और अपने जो पुराने रिश्ते हैं मुख्यमंत्री मनोहर लाल के साथ, वो प्रधानमंत्री ने प्रदेश की जनता को बताया था कि कितने पुराने समय से वो लोग दोस्त हैं और पार्टी के लिए किस तरह से काम कर रहे हैं, कितने पुराने समय से। और उस मुलाकात के बाद यानी आज सुबह जो है वो सुबह हो सुबह से ही ये चर्चाएं शुरू हो चुकी थी। सबसे पहले जो निर्दलीय विधायक थे वो पहुंचे मुख्यमंत्री से, मुख्यमंत्री आवास में उन लोगों से मुलाकात की और उसके बाद मुख्यमंत्री ने कैबिनेट मंत्रियों से बात की और तब ये चर्चाएं शुरू हो चुकी थी कि अब बदलाव बड़ा होने वाला है, बड़ा कदम जो है भाजपा हरियाणा में उठाने वाली है और ये बड़ा कदम जो है वो भाजपा ने उठा दिया है। जहां तक रणनीति की बात है, ये भी कहा जा रहा है कि हो सकता है आ, आ, मनोहर लाल जो है वो आ, करनाल से Lok Sabha Chunaov भी लड़ सकते हैं या उन्हें कोई संगठन की जिम्मेदारी भी आ, दी जा सकती है। लेकिन इतना तय है कि इस आ, पद के बाद अगला जो उनकी जिम्मेदारी होगी एक बड़ी जिम्मेदारी होगी, आ, क्योंकि इससे बड़ी जिम्मेदारी के लिए ही वो उन्होंने इस पद को जो है वो छोड़ा है, मुख्यमंत्री के पद को छोड़ा है। और अब हो सकता है राष्ट्रीय भाजपा में वो जाएं और केंद्र में जाएं या Lok Sabha Chunaov लड़ें उसके बाद वो केंद्र में जाएं या संगठन की कोई बड़ी जिम्मेदारी संभालें, तमाम तरह के सवाल हैं। लेकिन अब जो रणनीति है भाजपा की वो धीरे धीरे अब साफ होने लगी है, तो ये जो सवाल हैं ये भी धीरे धीरे साफ हो जाएंगे, इनका जवाब भी धीरे धीरे साफ होने लगा, जवाब मिलने लगेगा। लेकिन फिलहाल एक बहुत बड़ा बदलाव हरियाणा की राजनीति में हो चुका है। साथ ही साथ अब एक सवाल और उठ जाता है कि अगला जो उप मुख्यमंत्री होगा हरियाणा में वो कौन होगा, क्योंकि अभी तक दुष्यंत चौटाला वो मुख्यमंत्री हैं और गठबंधन टूटने के बाद अब अगला मुख्यमंत्री कौन होगा।
बिल्कुल,
तो हो सकता है जो बिजली मंत्री, मौजूदा बिजली मंत्री हैं रंजीत चौटाला, निर्दलीय विधायक हैं, उनको ये पद दिया जा सकता है या ये पद किसी को भी ना मिले।
तो तमाम तरह की चर्चाएं हैं कि उप मुख्यमंत्री का पद होगा या नहीं होगा, होगा तो कौन होगा, तो ये भी अब चर्चाएं चल रही हैं। तो बेहद माहौल जो है वो गरमाया हुआ है हरियाणा की राजनीति का, गरमा चुका है और एक बेहद बड़ा कदम हरियाणा में भाजपा की ओर देखने को मिला है, जिसकी उम्मीद शायद किसी ने नहीं की होगी, क्योंकि जिस तरह सरकार चल रही थी, बहुमत में सरकार चल रही थी, उसको देखते हुए कहा जा रहा था कि मुख्यमंत्री को इस्तीफा देने की कतई जरूरत नहीं है, क्योंकि सरकार जो बहुमत में चल रही है, सरकार पर कोई खतरा नहीं है। और ऐसे समय में इस्तीफा देना एक बहुत बड़ा जो कदम है वो हरियाणा भाजपा की ओर देखने को मिला है और बहुत बड़ी राजनीति के तहत ये सारे कदम उठाए गए हैं। बेहद सोच विचार करने के बाद ये कदम उठाए गए हैं, क्योंकि ये एक बेहद बड़ा कदम है। अब हरियाणा भाजपा जो है अपना बहुमत साबित करने के बाद दोबारा हरियाणा में सरकार बनाने जा रही है। जी।
बिल्कुल विजय, आप बने रहिए हमारे साथ, आपसे हम हर अपडेट लेते रहेंगे।